हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Prachi and welcome to my channel happiness with Prachi. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक से दो साल तक के बच्चों का winter daily routine and diet chart. सर्दियों में बच्चों को जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है वो होती है कफ एंड कोल्ड की। ऐसे में अगर हम कुछ बातों का ध्यान रखेंगे तो इस प्रॉब्लम को फेस करने से काफ़ी हद तक बचा जा सकता है। जैसे कि कौन सा फूड हमें बच्चों को किस टाइम पे देना चाहिए, उनके खाने में हमें क्या क्या ऐड करना चाहिए, क्योंकि proper food timing specially winter में बहुत ज़्यादा मैटर करती है। हमें आइडिया होना चाहिए कि हमें किस टाइम पे उन्हें किस तरीके का खाना देना है एंड उनके खाने में हमें क्या क्या ऐड करना है। इस तरीके से हम अपने बच्चों के कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम को कम कर सकते हैं। ये सारी बातें आज मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। एंड अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हो और आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को ये बोलना चाहूँगी कि फ्रेंड्स, सभी बच्चों का जो मिल्क का एंड फूड का रिक्वायरमेंट होता है वो अलग अलग होता है। अगर इस चार्ट के अकॉर्डिंग अगर आपका बच्चा फॉलो नहीं करता है तो आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि हर बच्चा अलग अलग होता है। अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि एक से दो साल तक के बच्चों की जो फूड की रिक्वायरमेंट होती है वो किस तरीके से होती है। एक से दो साल तक के बच्चों को डे में three proper meals like breakfast, lunch and dinner and two snack, mid morning snack, evening snack and day में टू या थ्री टाइम्स मिल्क 500 से 600 ml के बीच में आपको मिल्क देना ज़रूरी होता है। वेकअप टाइम, बच्चों को सेवन थर्टी से एट ओ क्लॉक के बीच में जग जाना चाहिए। अगर बच्चा इससे पहले भी जगता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट इससे अगर लेट जगता है तो क्या होता है कि लॉन्ग टाइम तक सोने की वजह से उनको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होने के चांसेज होते हैं, क्योंकि लॉन्ग टाइम से उन्होंने कुछ खाया हुआ नहीं होता है और जैसे हम उन्हें कुछ खिलाते तो उन्हें वॉमिट हो जाती है। ये सब गैस्ट्रिक इशू की वजह से ही होता है। जगने के बाद मैं अपने बेबी को सबसे पहले देती हूँ हल्का गुनगुना पानी, क्योंकि विंटर में बच्चों को गुनगुना पानी देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। स्पेशली बच्चे जब लॉन्ग टाइम तक सो रहे होते हैं तो उनको हल्के गुनगुने पानी की नीड होती है। विंटर में बच्चों की इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए आप गुनगुने पानी में लेमन एंड हनी भी ऐड कर सकते हो, क्योंकि ये एंटीबैक्टीरियल होता है, ये बच्चों की इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। इनकेस बच्चों को कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम है, उस दिन आप क्या कर सकते हो, गुनगुने पानी में थोड़े से तुलसी के पत्ते, अदरक एंड हनी आप ऐड करके बच्चों को पिलाइए। ये ड्रिंक बहुत अच्छी होती है, बच्चों को इंस्टेंट रिलीफ मिलता है कफ एंड कोल्ड से। मिल्क टाइमिंग जो उसका होता है वो एट थर्टी होता है। जगने के बाद में मैं उसे उसका डे का फर्स्ट मिल्क देती हूँ। मिल्क की क्वांटिटी आप वन फिफ्टी एम एल से टू हंड्रेड एम एल के बीच में दे सकते हो। सर्दियों में बच्चों को प्लेन मिल्क देने की जगह आप लोगों को उन्हें फ्लेवर्ड मिल्क देना चाहिए, जिससे कि उनकी इम्यूनिटी बूस्ट हो सके। यहाँ मैं आप लोगों के साथ कुछ ऑप्शन शेयर कर रही हूँ। इस टाइप का मिल्क आप अपने बच्चों को बना के दे सकते हो, जैसे कि मैं देती हूँ। आप बच्चों के लिए केसर बादाम का मिल्क बना के दे सकते हो, बादाम मिल्क बना के दे सकते हो, खजूर मिल्क बना के दे सकते हो, टर्मरिक मिल्क बना के दे सकते हो, ड्राई फ्रूट्स पाउडर उनके मिल्क में ऐड कर सकते हो। यहाँ पर मैं आप लोगों की छोटी सी टिप्स देना चाहूँगी। आप जब बेबी का मिल्क बना रहे हो, स्पेशली एक साल से अगर बच्चा बड़ा है तो आप उसके दूध में शुगर की जगह आप जैगरी पाउडर यानी कि गुड़ ऐड कीजिए। जैगरी क्या होता है, विंटर में गर्म होता है, इसमें आयरन होता है तो बच्चों के खाने में आपको गुड़ तो ज़रूर ऐड करना है विंटर में। अगर आपका बच्चा लेट जगता है तो आप उसे डायरेक्टली ब्रेकफास्ट दीजिए, मिल्क को स्किप कर दीजिए। Nine fifteen to nine thirty breakfast time होता है। ब्रेकफास्ट ऑप्शन कुछ इस तरीके से है। हलवा, हलवे में आप गाजर का हलवा दे सकते हो, आप मूंग दाल का हलवा दे सकते हो, बादाम का हलवा बना के दे सकते हो, ड्राई फ्रूट्स का हलवा दे सकते हो। विंटर में हलवा सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है ब्रेकफास्ट में। जौवार डोसा दे सकते हो, एप्पल ओट्स पैनकेक दे सकते हो, चीला दे सकते हो, रागी डोसा दे सकते हो, रागी पोरिज दे सकते हो, उपमा दे सकते हो, मेथी आलू गोभी के पराठे आप बना के दे सकते हो, बॉइल्ड एग दे सकते हो।
मूंग दाल
नॉन वेजिटेरियन ऑप्शन कुछ इस तरीके से स्क्रैम्बल्ड एग दे सकते हो, बॉइल्ड एग दे सकते हो, एग ऑमलेट दे सकते हो, एग पुडिंग आप दे सकते हो, एग डोसा दे सकते हो, एग राइस दे सकते हो, एग पराठा आप दे सकते हो। Eleven thirty P M snack time. यहाँ मैं आप लोगों को एक टिप ज़रूर देना चाहूँगी। कई बार क्या होता है, हमें ये आइडिया नहीं होता है, हम सोचते हैं कि अगर हम हमारे बेबी को ऑरेंज खिलाएंगे या फिर सिट्रस फ्रूट्स खिलाएंगे, बनाना खिलाएंगे तो हमारे बेबी को कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम हो जाएगी, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप बच्चों को सीजनल फ्रूट्स ज़रूर खिलाइए, बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जिस दिन भी वेदर अच्छा है आप धूप में बच्चों को आराम से फ्रूट्स खिलाइए, बच्चों को ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर आपके बच्चों को कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम है तो आप चाहते हो तो उसे अवॉइड कर सकते हो, बट सिट्रस फ्रूट जो होते हैं बच्चों को कोल्ड एंड कफ में बच्चों को ज़रूर देना चाहिए, वो हेल्प करते हैं उनकी इम्यूनिटी बूस्ट करने में।
फ्रूट्स।
ऑप्शन कुछ इस तरीके से आप फ्रूट्स दीजिए like banana, apple, kiwi, strawberry, orange, cheese, paneer, sweet potato veggies, soup. Snack के बाद में आप बच्चों को थोड़ी देर ज़रूर खेलने दीजिए। आप चाहो तो उन्हें पार्क ले जा सकते हो या फिर आप छत पे ले जा सकते हो, क्योंकि सर्दियों में विटामिन डी लेना बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। और धूप में अगर बच्चा खेलता है तो उसका डबल फ़ायदा है, एक तो उन्हें विटामिन डी मिलेगा एंड सेकंड क्या होगा, अगर बच्चा खेलेगा तो जो लंच करने का टाइम पे उन्हें भूख लगना स्टार्ट हो जाएगी और बच्चा अच्छे से लंच करेगा। लंच टाइमिंग जो होता है वो twelve thirty to one P M के बिटवीन होता है। यहाँ मैं आप लोगों को एक टिप देना चाहूँगी, विंटर में बच्चों के खाने में रागी, मक्का, बाजरा, जौवर आप लोग ज़रूर ऐड कीजिए। एंड विंटर में बच्चों के खाने में आप हरे पत्तेदार सब्जियां ज़रूर ऐड कीजिए, क्योंकि उनसे बच्चों के जो न्यूट्रिशन की रिक्वायरमेंट होती है वो फुलफिल होती है। लंच ऑप्शन कुछ इस तरीके से है, vegetable pasta, mix vegetable khichdi, rajma rice, curry rice, jowar dosa, ragi, jowar, oats, बेसन मिक्स रोटी आप बना के बच्चों को दे सकते हो। अगर बच्चा छोटा है तो आप बच्चों को रोटी की जगह पैनकेक या फिर आप उन्हें चीला बना के दे सकते हो। बाजरा खिचड़ी, oats khichdi, mix vegetable rice, mix veg दलिया, मेथी पराठा, आलू पराठा, गोभी पराठा, वेजिटेबल वर्मिसिली, बेसन पालक चीला।
इस तरीके से आप सेवन डेज का सेवन डिफरेंट टाइप का लंच आप बच्चों को बना के दे सकते हो। इससे बच्चों को वैरायटी भी मिलेगी एंड बच्चा एक ही तरीके के खाना खाने से बोर भी नहीं होगा एंड उसका फूड में जो इंटरेस्ट है वो बना रहेगा। Nap time two P M to four P M. जगने के बाद में मैं उसे डे का सेकंड मिल्क ऑफ़र करती हूँ। Evening snack time five thirty. Mid evening snack option. अगर हम Winter में बात करते हैं तो सबसे बेस्ट जो ऑप्शन होता है इवनिंग में बच्चों को देने के लिए होता है वो गरम गरम सूप। आप बच्चों को टोमेटो सूप बना के दे सकते हो, मिक्स वेजिटेबल सूप बना के दे सकते हो, दाल का सूप बना के दे सकते हो, चिकन सूप दे सकते हो अगर नॉनवेज देते हो, ड्राई फ्रूट्स लड्डू, मखाना, खीर, बॉइल्ड पोटैटो, गाजर का हलवा आप उन्हें दे सकते हो, boiled egg, cutlets and patties. इस टाइम पे आप लोगों को फ्रूट्स, स्मूदी, शेक, दही, इस इन सबको अवॉइड कीजिए क्योंकि इवनिंग के टाइम पे सर्दी हो जाती है तो बच्चों को कफ एंड कोल्ड होने के पूरे चांसेज होते हैं। अगर आप ये सब दे रहे हो तो बच्चों को।
सेवन थर्टी P M dinner time.
Dinner option कुछ इस तरीके से है। आप डिनर में मिक्स वेजिटेबल पराठा दे सकते हो, बीटरूट पराठा, बाजरा या मक्के की रोटी अगर बच्चा खाता है तो ऑप्शन में रख सकते हो, वरना अवॉइड कर सकते हो। Paneer paratha, egg paratha, beetroot pancake, spinach rice, carrot potato rice, idli, dosa, बाजरे की खिचड़ी, carrot tomato pasta. Please note down, अगर आपका Baby पराठे नहीं खाता है तो आप उसे चीले या फिर पैनकेक बना के दे सकते हो। उसमें बहुत सारे वेजिटेबल आप ऐड कर दीजिए। चीले जो बनते हो बहुत सॉफ्ट होते हैं और बच्चा इजीली च्यू कर लेता है। मैंने अपने चैनल पर सिक्स डेज एक डिफरेंट टाइप ऑफ चीला रेसिपी शेयर कर रखी है। आप चाहो तो वहाँ से एक आइडिया ले सकते हो कि आप कौन कौन से चीले बना के दे सकते हो।
Eight thirty to nine P M bed time routine and sleeping. यहाँ मैं आप लोगों के साथ कुछ फूड आइटम्स की लिस्ट शेयर कर रही हूँ जिन्हें बच्चों के डाइट में ऐड करना Winter में कंपलसरी है या फिर कहें मस्ट है, आप इन्हें ज़रूर ऐड कीजिए। ये जो फूड आइटम्स है बच्चों की हेल्थ के साथ साथ बच्चों की स्किन के लिए, हेयर के लिए भी बेस्ट होते हैं। बच्चों को कोल्ड एंड कफ से ही नहीं बचाती, बच्चों की जो ऑल न्यूट्रिशन की डिमांड होती है उसको भी फुलफिल करते हैं। फूड्स दैट प्रोवाइड इम्यूनिटी, बाजरा, ज्वार, ragi, dates, nuts, jaggery, sweet potato, घी, आंवला।
यहाँ मैं आप लोगों के साथ कुछ एसेंशियल Winter फूड के लिए शेयर कर रही हूँ जिससे कि आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आपको अपने Baby की डाइट में क्या-क्या ऐड करना है Winter में।
स्पिनच, पालक, मेथी, बीटरूट यानी कि चुकंदर, गार्लिक एंड जिंजर।
अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए क्योंकि फ्यूचर में आपको ऐसे और भी वीडियो मिल सके।